हेलो फ्रेंड्स आज मैं बनाने जा रही हूं काटोरी चाड जिसके लिए मुझे चाहिए मैदा एक चम्मच अजवाइन नमक स्वादा नुसार दो चम्चे रिफाइन डॉल मॉमन के लिए मुझे और पानी माणने के लिए आप गुनगुना पानी भी यूज़ कर सकते हैं च एक छोटी चम्मच यजवाइन एक चम्मच बीच में गड़ा बना लेंगे रिफाइन के लिए कि इसको मारेंगे प्रेली इसको मॉमन को अच्छे साथे में मिला लेंगे यह बहुत खसता होता है इसलिस में थोड़ा मॉमन भी जादा सही लगता है कि यह देखी है अब हम इसमें आविशक तरुसा पानी एड़ करते जाएंगे और इसको अच्छे से माड़ लेंगे यह वारा अट्रमट की तयार है फ्रेंड्ट अब हम इसको 15-20 मट के लिए थोड़ा सॉट होने के लिए रगतेंगे इस साइज की में बॉल बनाने ही अपनी अब हम इसको बेल लेंगे इसके लिए हमें पर्थन की ओई लानी कोई जोगत नहीं है क्योंकि हमारे ओर्रेटी हमारी लुई में सफिशेंट मुमन लगा अब हम इसको अपनी कटोरी के लाएंगे क्योंकि हम बना रहे हैं कटोरी चाहिए इस तरीके से हम इसको करते हैं कि मैंने अल्रेडी उपना गरम किया हुआ है में बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रखना है हलका गरम है बहुत जालत इस गरम होगा तो हमारी बहुत जल्दी सिख जाएगी और थोड़ी सी कच्छी रह सकती है यह देखिए जाएगी तो यह अपने आपी कटोरी से बाहर आ जाएगी इसको भी हम सेखने देते हैं तब तक हम अपने दूसरी कटोरी चट्पी तैयारी करते हैं मैंने पहले से ही एक बेल गी थी अगर आपको यह ज्यादा लग रही है हम इसको दिवोफ भी कर सकते हैं इसको भी हम इसको साथ डाल लेंगे तो हमारी बूपी कटोरी को पहने डाली थी यह हमारी लगबग सिख चुकी है इसको हम कटोरी को आराम से बाहने का लेंगे देखिए आप इजीली बिलाओ एनिया फैट निकल देखिए कटोरी गरम होती है इसको निकाल के ताहिए निकल तुक है जो हमारी कटोरी जाली की थन्बी हो चुकी है इसके रहां रही हम अगली कटोरी के पैयारी करेंगे यह हमारी कटोरी चाट सिख चुकी है और हम इसको निकाल लेंगे अब हम अपनी कटोरी चाट को तयार करेंगे यह हमारी कटोरी इसमें यह मैंने छोले कुछ बॉयल करके रखे हुए आप छोले रमास या स्प्राउट्स कुछ भी उसकर सकते हैं इसके बात इसमें मैं डालूंगी तही तो माटर थोड़ी सी हरी चट्मी इसके बात इसको थोड़ा सव मिक्स कर लेंगे मेरे छोले और रही में मैंने पहले से हल्क का सलमक डाला हुआ है मैंने भी इमली सॉस नहीं बनाई थी मैं मैंगी की इमली सॉस यूज कर रही हो आप चाहे तो घर के इपनी यूज कर सकते हैं और इसके बाद थोड़ी सी नमकीन इसमें वैसे मिक्स्चर नमकीन ज्याद अच्छी लगती है इस वक्त में पर अवेले बिल नहीं है इसलिए और लास में हम कैसे मिर्च चटकेंगे और थोड़ा सा बुना जीरा बुने जीरे से फ्लेवर बहुती तेस्टी आता है बहुती यमी लगता है ये हमारी कटोरी चाह तयार है थैंक्स वर वाचिंग